ये सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे कढ़ाई और फिर हम इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच तेल। गैस का फ्लेम आपको यहाँ पे मीडियम ही रखना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए, हम इसके अंदर डालेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच राई और फिर हम इसमें डालेंगे तीन से चार करी लीव्स। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हम यहाँ पे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट और इसे हम प्याज के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद हम डालेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आपको ये सब्ज़ी थोड़ी सी स्पाइसी चाहिए तो आप और भी ज़्यादा हरी मिर्च डाल सकते हो। और फिर हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। प्याज और टमाटर को हम अच्छे से पका लेंगे। दो मिनट के बाद हम डालेंगे सारे मसाले। तो सबसे पहले हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच धनिया पाउडर। इन सारे मसालों को हम प्याज और टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका जो बेस है मतलब प्याज और टमाटर की ग्रेवी, इसे हम अच्छे से पका लेंगे ढक के पाँच मिनट के लिए। प्याज और टमाटर अच्छे से पक जाए और फिर हम इसमें डालेंगे गीला नारियल की चटनी। नारियल को बस आपको मिक्सर में ग्राइंड करना है एक धनिया के साथ, दैट्स इट. नारियल डालने की वजह से सब्ज़ी को एक बहुत ही अच्छा थिकनेस मिलता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छे से आता है। नारियल डालने के बाद हम इसमें डालेंगे मटर और एक बारीक कटा हुआ आलू। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ सौ से 200 ग्राम मटर का इस्तेमाल किया है। मटर और आलू को हम ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे पानी। अगर आपको ये सब्ज़ी थोड़ी सी पतली चाहिए या फिर आपको इसे राइस के साथ खाना है तो आप इसमें और भी ज़्यादा पानी डाल सकते हो। और फिर हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक और फिर हम इसे ढक के पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। गैस का फ्लेम आपको यहाँ पे मीडियम ही रखना है। मटर और जो आलू है वो अच्छे से पक चुका है। अब हम इसे गार्निश करेंगे धनिया डाल के। अगर आपको कभी समझना है कि आपको सब्ज़ी में क्या बनाना है तो आप ये इंस्टेंट सब्ज़ी आराम से बना सकते हो। अगर आपके पास गीला नारियल नहीं है तो आप यहाँ पे सूखे नारियल का भी इस्तेमाल कर सकते हो।